बच्चों, हम आज कर रहे हैं आपकी English की NCERT हनी कॉम्ब में से chapter seven the invention of Vita Wonk. ये है आपकी English की NCERT हनी कॉम्ब में Chapter 7. ये है हमारा LECTURE 200। पेज नंबर है इसका 99 आपकी English की NCERT हनी कॉम्ब में। चैप्टर का नाम है The Invention Of Vita Wonk. Vita Wonk एक, वीटा वोंक एक साइंटिस्ट का इन्वेंशन है। इन्वेंशन मतलब कुछ नया बनाना। तो एक साइंटिस्ट ने एक नई चीज बनाई है जिसका नाम है वीटा वोंक। ये कुछ ड्रॉप्स हैं, एक साइंटिस्ट ने ये कुछ ड्रॉप्स बनाए हैं जिसका नाम रखा है वीटा वोंक। सो, चैप्टर चालू करने से पहले कुछ सवाल। Who are the oldest people you know? कौन से वो बूढ़े लोग हैं जो आप जानते हो? What are the oldest things you have? सबसे पुरानी चीजें आपके पास कौन सी हैं? इन योर हाउस, आपके घर में, इन योर सिटी, आपकी सिटी में, टाउन में या विलेज में। हाउ ओल्ड आर दे, वो कितने सालों की हैं? Have you ever wished that you were older? क्या कभी आपने ऐसे भगवान से मांगा है कि भगवान मेरी उम्र बढ़ जाए? Have you wished that you could grow up in a hurry? क्या कभी आपने भगवान को ऐसे बोला है भगवान कि मैं बहुत फा-, फास्ट फास्ट बड़ा हो जाऊं या बूढ़ा हो जाऊं? सो, ये चैप्टर कुछ उम्र के बारे में ही है। चैप्टर का नाम है The Invention Of Vita Wonk या वाइटा वोंक। चैप्टर में एक मेन कैरेक्टर है, वो है मिस्टर विली वोंका। मिस्टर विली वोंका एक साइंटिस्ट हैं जो कि एक चॉकलेट फैक्ट्री के ओनर भी हैं। So Mister Willy Wonka begins by inventing Wonka white which makes people younger. ये जो साइंटिस्ट है मिस्टर विली वोंका, साइंटिस्ट का नाम है mister Willy Wonka. Mister Willy Wonka, mister Willy Wonka ने पहले क्या इन्वेंट किया था, पहले क्या बनाया था? वोंका वाइट बनाया था। क्या बनाया था? वोंका वाइट। उन्होंने वोंका वाइट बनाया था। वोंका वाइट पीने से लोग, which makes people younger, Wonka white पीने से लोग क्या हो जाते हैं? जवान हो जाते हैं। But Wonka white is too strong. Wonka white बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है। सो सम पीपल डिसअपियर। इसलिए इतनी ज़्यादा स्ट्रांग थी वो जो उन्होंने दवाई बनाई थी वोंका वाइट। सबसे पहले विली वोंका ने एक दवाई बनाई थी वोंका वाइट। वोंका वाइट दवाई पीने से लोग जवान हो जाते हैं, यंगर हो जाते हैं। पर वोंका वाइट इतनी ज़्यादा स्ट्रांग थी, इतनी ज़्यादा, अ, स्ट्रांग थी कि सो सम पीपल डिसअपियर, कुछ लोग गायब ही हो गए।
Because their age become minus. मतलब वो दवाई इतनी ज़्यादा असरदार थी कि लोग इतने छोटे हो गए कि वो गायब ही हो गए, छोटे हो हो के माइनस हो गए। One person actually becomes minus eighty seven, मतलब एक एटी सेवन इंसान, एटी सेवन साल के इंसान को पिलाई, वो माइनस एटी सेवन हो गया। Which means he is got to wait eighty seven years before he can come back. मतलब उस आदमी को अब एटी सेवन ईयर्स का इंतज़ार करना पड़ेगा कि वो लोगों को देख पाए। मतलब वो वापस इंसान, मतलब गायब से सबको दिख पाए, उसके लिए उसको एटी सेवन साल इंतज़ार करना पड़ेगा। Mister Willy Wonka must invent a new thing. तो मिस्टर विली वोंका को अब कोई नई चीज़ खोजनी पड़ेगी। मतलब विली वोंका ने पहले क्या खोजा? वोंका वाइट। वोंका वाइट से लोग जवान हो जाते हैं, पर इतने जवान हो जाते हैं कि लोग गायब ही हो जाते हैं। एक आदमी तो माइनस हो गया था। सो, अभी विली वोंका ने सोचा अब मुझे कुछ नया इन्वेंशन करना पड़ेगा। ये वोंका वाइट तो एकदम ऐसा जवान कर देता है कि लोग गायब हो जाते हैं, तो मुझे अब कुछ नई चीज़ ढूंढनी पड़ेगी, नया इन्वेंट करना पड़ेगा। So first paragraph, first paragraph ये है page number 99। So paragraph 1, Mister Wonka said. Mister Wonka कौन? विली वोंका, जिन्होंने पहले ऐसी टैबलेट बनाई थी जिससे लोग जवान हो जाते हैं। <laughs> Said so once again I rolled up my sleeves. बोलता है फिर से मैंने मेरी स्लीव्स रोल अप कर दी। स्लीव्स रोल अप करना मतलब तैयार हो जाना, ठीक है, कमर कस लेना। रोल्ड अप माई स्लीव्स मतलब किसी चीज़ के लिए तैयार होना। एंड सेट टू वर्क, और मेरा काम करना चालू किया। Once again I squeezed my brain, मैंने फिर से मेरी ब्रेन को निचोड़ा। Searching for the new recipe, नई रेसिपी की तलाश में, मतलब कुछ नया ढूंढने। I had to create age, मुझे एज पैदा करनी थी, ठीक है। I had to create age मतलब मुझे एज पैदा करनी थी। टू मेक पीपल ओल्ड, लोगों को बूढ़ा करने के लिए। ओल्ड, ओल्डर, ओल्डेस्ट, बूढ़ा और बूढ़ा, बिल्कुल बूढ़ा। हा हा, I cried for now the ideas were beginning to come. मैं चिल्लाया क्योंकि अब मेरे दिमाग में नए नए आइडियाज आ रहे थे। What is the oldest living thing in the world? दुनिया में सबसे पुरानी चीज़ क्या है? What lives longer than anything else? कौन सी चीज़ किसी चीज़ से ज़्यादा लंबा चलती है?
A tree, Charlie said. Charlie ने क्या बोला? एक tree. <clears throat> Charlie, right you are Charlie, but what kind of a tree? Not the Douglas fir, not the oak, not the cedar. No, no, my boy, it is a tree called the Bristlecone pine that never grows upon the slopes of Wheeler Peak in Nevada, USA. So Charlie बोलता है, मतलब अब वो दिमाग लगा रहा है कि मैं अब जो है एज बढ़ाने वाली दवाई बनाऊं, बूढ़ा करने वाली दवाई बनाऊं। सो वो अपने असिस्टेंट से, चार्ली से पूछता है कि सब, सबसे पुराना कौन सबसे ज़्यादा पुराना है, ओल्डेस्ट क्या हो सकता है पूरी दुनिया में, सबसे जूना सबसे पुराना क्या हो सकता है, या कौन सबसे लंबा जीता है। तो चार्ली बोलता है एक tree. Right you are Charlie, but what what kind of a tree? Not the Douglas fir, not the oak, not the cedar. No no boy, it is a tree called the bristlecone pine that grows upon the slopes of Wheeler Park in Nevada, USA. So वो क्या बोलता है, चार्ली तू सही बोल रहा है, पर किस तरह का ट्री? डगलस फर नहीं, ओक नहीं, सिडार नहीं, ये सारे बहुत ही पुराने ट्रीज के नाम हैं। डगलस फर, ओक, सिडार, ये सारे पुराने ट्रीज के नाम हैं। नो नो माय बॉय, तो वो बोलता है नहीं नहीं Charlie, it is a tree called the bristlecone pine that grows upon the slopes of Wheeler Peak in Nevada in USA. दुनिया में सबसे पुराना ट्री कौन सा है? Bristlecone pine. Bristlecone pine करके ट्री है जो कहाँ उगता है? That grows upon the slopes of, कहाँ उगता है? That grows upon the slopes of, पहाड़ियों पे, कौन सी पहाड़ियों पे? Wheeler Peak in Nevada USA. कहाँ उगता है? That grows upon the slopes of Wheeler Peak in Nevada USA. USA की नेवाडा की व्हीलर पीक पे। You can find bristlecone pines on Wheeler Peak today that are over 4000 years old. So आपको जो ब्रिस्टल कोन पाइन है, ब्रिस्टल कोन पाइन ट्री कहाँ मिलेगा? व्हीलर पीक पे मिलेगा आज ही, जो कि 4000 साल पुराना है। This is fact Charlie, ये फैक्ट है। So Wheeler Peak today that are over 4000 years old. This is fact, Charlie. Ask any dendrochronologist you like. Dendrochronologist वो होते हैं जो बताते हैं कि चीज़ें कितनी पुरानी हैं, ठीक है। सो, देखो, फर एक ट्री है, ये फर ट्री है, फिर ये ओक ट्री है, फिर ये सिडार ट्री है, पाइन, और ठीक है। सो ये सारे ट्रीज होते हैं। सो, एक जो साइंटिस्ट बोल रहा है कि सबसे पुराना ट्री है, वो कह रहा है नहीं, ब्रिस्टल कोन पाइन ट्री सबसे पुराना है। कहाँ उगता है वो ट्री? यूएसए के नेवाडा के व्हीलर पीक की पहाड़ियों पे उगता है। सो, वो बोलता है ये तुम्हें चार हजार साल पहले, ये चार हजार साल पुराने ट्रीज होते हैं। और किसी भी डेंड्रोक्रोनोलॉजिस्ट से पूछ लो। And look that word up in the dictionary when you get home, will you please. और फिर uh, ये शब्द का मतलब तुम डिक्शनरी में देख लेना। So that started me off, I jumped into great glass elevator. फिर क्या किया, ये सोच के ही साइंटिस्ट जो है वो अपने ग्रेट ग्लास एलिवेटर में बैठ गया। ग्रेट ग्लास एलिवेटर मतलब एक उसकी ग्लास की बनी हुई कुछ ऐसी टाइम मशीन जैसा कुछ था और वो उससे पूरी दुनिया घूम सकता था। किसमें बैठा? ग्रेट ग्लास एलिवेटर में। And rushes all over the world, और वो पूरी दुनिया घूमने निकल पड़ा। Collecting special items from the oldest living things. क्या ढूँढने निकला था? सबसे पुरानी चीजें ढूँढने निकला था। जो भी जिंदा पुरानी चीजें हैं उनको ढूँढने निकला था, ताकि वो ढूंढ के वो नया इन्वेंशन कर सके जिससे लोगों को बूढ़ा किया जा सकता है। A pint of sap from a 4000 year old Bristol cone pine. सबसे पहले उसने क्या ली चीज सबसे पुरानी चीजों में? ट्री। सो ट्री था, ब्रिस्टल कोन पाइन ट्री था, उसमें से उसने थोड़ा सा सैप मतलब उसका जो तरल पदार्थ होता है, जो उसका फ्लूइड होता है, लिक्विड पार्ट होता है ट्री का, वो लिक्विड पार्ट लिया। और क्या लिया? The toe nail clippings from a 168 year old Russian farmer called Petrovich Gregorovich. उसने और क्या लिया? एक रशियन फार्मर ढूंढा जो कि 168 इयर्स का था, उसने उसके पैरों के नाखून का टुकड़ा लिया। ठीक है, उस फार्मर का नाम क्या था? पेट्रोविच ग्रेगोरोविच। उस फार्मर का नाम था Petrovich Gregorovich. An egg laid by a 200 year old tortoise belonging to the king of Tonga. उसने एक एग लिया 200 साल पुराने टॉर्टोइस का। An egg laid by a 200 year old tortoise. Tortoise मतलब कछुए का एग लिया 200 साल पुराने कछुए का, belonging to the king of Tonga. वो कछुआ टोंगा राज्य के राजा का था।
The tail of a 51 year old horse in Arabia. उसने पूंछ ली एक 51 ईयर ओल्ड हॉर्स की पूंछ ली। The whiskers of a 36 year old cat called crumpets. उसने एक क्रम्पेट कर, करके बिल्ली थी, 36 साल की बिल्ली थी, उसके विस्कर्स मतलब मूछ के बाल लिए। ये बिल्लियों में 36 ईयर्स बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। घोड़ों में 51 ईयर की एज बहुत ज़्यादा होती है। टॉर्टोइज तो 200 साल का, तो ये एज ज़्यादा होती है। An old flea which had I lived on crumpets for 36 years. एक ओल्ड फ्ली, फ्ली का मतलब छोटा सा इंसेक्ट जो कि जानवरों के एनिमल्स पे रह, जानवरों की चमड़ी पे रहता है, एनिमल्स की स्किन पे रहता है उनके खून के लिए। So an old flea which had lived on crumpets for 36 years. So 36 years से वहीं जी रहा था। उसका उस उस चींटी को या उस इंसेक्ट को लेके आया। The tail of a twenty two hundred seven year old giant rat from Tibet. फिर टिबेट से क्या लाया? टिबेट से 207 साल बड़े चूहे की पूंछ लाया। मतलब जितने भी बूढ़ी चीजें हैं, जो भी बहुत पुरानी चीजें हैं, वो उनके शरीर के हिस्से ला रहा था। The black teeth of a 97 year old Grimalkin living in a cave on Mount Popocatépetl. Grimalkin का मतलब भी एक बूढ़ी बिल्ली होती है, ठीक है। सो एक बूढ़ी बिल्ली, ग्रैमलकिन मतलब एक बूढ़ी बिल्ली, 97 ईयर ओल्ड की बूढ़ी बिल्ली थी जिसके काले काले टीथ थे और वो एक गुफा में रहती थी माउंट पोपो कैट कैटेल कैटेपेटल, ठीक है, माउंट पोपो कैटेपेटल इस गुफा में रहती थी वो। इस माउंट इस पहाड़ी की गुफा में एक 97 ईयर ओल्ड की ग्रैमलकिन, ग्रैमलकिन मतलब बिल्ली रहती थी, उसके काले टीथ लिए। The knuckle bones of a 700 year old Katalu from Peru. कटालू का मतलब होता है काव और बफेलो के काव बफेलो जैसा एक प्राणी होता है, दोनों के मिलने से एक ब्रीड बनती है। कटालू, उसके नकल बोन्स लिए, नकल बोन का मतलब उंगली की हड्डी, ठीक है। सो उसकी उंगली की हड्डी ली 700 साल पुराने कटालू के, जो पेरू में रहता था, ठीक है। सो इन सब ये सारी पुरानी चीजें थी जो वो अपने उस पे निकला था, ग्रेट ग्लास एलिवेटर पे निकला था। अपने ग्रेट ग्लास एलिवेटर पे जब घूमने निकला तो उसको ये सारी पुरानी चीजें मिली और इसने ये सब चीजें इकट्ठा करता गया।
अब सेकेंड पैराग्राफ, पेज नंबर 101 पे second paragraph. All over the world Charlie, Mr. Wonka went on, I tracked down very old and ancient animals and took an important little bit of something from each one of them. A hair or an eyebrow, or sometimes it was no more than an ounce or two of the jam scraped from between its toes while it was sleeping. तो अब वो आ गया, अब वो चार्ली को बताता है मैं पूरी दुनिया में गया चार्ली, मैंने सबसे पुरानी और सबसे एंशियंट एनिमल्स ढूंढे एंड फिर मैंने ढूँढने के बाद उनके शरीर का कोई ना कोई हिस्सा ले लिया, चाहे उनके बाल हो, चाहे उनकी आईब्रो हो या कुछ और नहीं तो एक बिल्कुल नहीं होता एक चुटकी भर इन उनके जो उनके टोज होते थे, उनके नाखूनों में मैल होती थी, वो ले लेता था वाइल it was sleeping, जब वो सोते थे। और बोलता है मैंने क्या क्या देखा बूढ़ी चीज़ों में, मैंने I tracked down the whistle pig, मैंने पिग देखा, द बॉबोलिंक, ये सारे जानवरों के नाम हैं जो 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 उसने देखे। Whistle pig, the bobolink, the scarecrow, the polyfrog, the giant curlicue, the stinging slug and the venomous squirrel. So ये सारे सारी चीज़ें, मतलब उसने सारे एनिमल्स देखे थे, ये खतरनाक खतरनाक एनिमल्स देखे थे, मतलब ये सारे जहरीले एनिमल्स हैं, ये जो भी एनिमल्स के नाम लिए ना सारे जहरीले एनिमल्स हैं। Who can spit poison right into your eye from 50 yards away, जो 50 यार्ड्स भी दूर हो ना तो भी वो उनकी थूक में पॉइजन होता है, वो सीधा पॉइजन आप पे फेंक सकते हैं। But there is no time to tell you about them all now Charlie, पर बोलता है ये सब अब बताने का समय नहीं है तुम्हें चार्ली, ये सारे मैंने इतने खतरनाक खतरनाक जहरीले जहरीले जानवर देखे, तो अगर उन अगर वो जी रहे, मतलब अगर उनके वो जग रहे होते और उनका कोई बॉडी पार्ट मैं लेता तो ये लोग तो मुझे पॉइजन से मार ही डालते। तो उनकी नींद में मैंने उनके टो का हिस्सा या टो की मैल भी ले पाया, मैंने लिया। मतलब मैंने इतने जहरीले जहरीले जानवरों की भी, क्योंकि वो इतने उम्र लायक थे, तो मैंने उनकी भी सारी, मतलब सब चीज़ें, मैं दुनिया भर की सारी पुराने जानवरों पुराने इंसानों की चीज़ें भर के लाया हूँ। Let me just say quickly that in the end, after lots of boiling and bubbling and mixing and testing, अब क्या बोल रहा है लास्ट में, अब मैं तुम्हें जल्दी से बता रहा हूँ कि आखिर में after lots of boiling and bubbling, boiling and bubbling मतलब बहुत ज़्यादा उबलने के बाद और बबल्स होने के बाद, मिक्स करने के बाद, टेस्ट करने के बाद, इन माय इन्वेंशन रूम, मेरे इन्वेंशन रूम में आई प्रोड्यूस्ड, मैंने मेरे इन्वेंशन में प्रोड्यूस किया है one tiny cup full of oily black liquid. मैंने मेरे इन्वेंशन रूम में क्या प्रोड्यूस किया है, एक छोटा सा कप प्रोड्यूस किया है, किसका, ऑयली ब्लैक लिक्विड का। ऑयली ब्लैक लिक्विड का मैंने छोटा सा कप प्रोड्यूस किया है। And gave four drops of it to a brave twenty year old Oompa Loompa volunteer to see what happened. क्या बोल रहा है जो ये साइंटिस्ट है, वो चार्ली को बता रहा है कि आ, भाई ये सब करके आया हूँ मैं, इतनी मेहनत करके इतने जहरीले जहरीले जंगली जानवरों के शरीर के हिस्से लेके आया हूँ, पर ये सब करने के बाद ये सब करने के बाद मैं आया हूँ, पर मैं तेरे को सारी कहानी नहीं बताऊंगा। अब देख, मैंने मेरे इन सबको, इन सारी चीज़ों को मैंने मिक्स किया, उबाला, बबल्स निकले, मिक्स किया, टेस्ट किया। ये सब करने के बाद ये सब मैंने मेरे इन्वेंटिंग रूम में किया। I produced one tiny cup full of oily black liquid. ये सब करने के बाद एक छोटा सा कप, टाइनी कप मतलब छोटा सा कप ऑयली ब्लैक लिक्विड, ठीक है, मतलब एक एकदम ऑयली ब्लैक लिक्विड मैंने प्रोड्यूस किया। And gave four drops of it to a brave twenty year old Oompa Loompa volunteer. और उसकी चार बूंदें, मतलब मैंने एक कप बनाया है छोटा, ये सारे पुरानी चीज़ों को मिला के उबाल के मेरे इन्वेंटिंग रूम में सारा एक्सपेरिमेंट करके मैंने ऑयली ब्लैक लिक्विड मंगा बनाया है। And gave four drops of it to a brave twenty year old Oompa Loompa volunteer. मैं फिर एक जने पे मैंने एक्सपेरिमेंट करने के लिए बुलाया है, वो वॉलेंटियर है। वॉलेंटियर मतलब वो तैयार हुआ है ये एक्सपेरिमेंट के लिए, और वो बीस साल का है, ट्वेंटी ईयर का है, उसका नाम है उम्पा लुम्पा। सो वो उम्पा लुम्पा ब्रेव है। ब्रेव मतलब वो बहुत बहादुर है, क्योंकि साइंटिस्ट के एक्सपेरिमेंट फेल भी हो जाते हैं, कोई मर भी सकता है। तो ये एक्सपेरिमेंट कराने के लिए उम्पा लुम्पा आया है, जो कह रहा है जि, जिस एक्सपेरिमेंट में आप बूढ़े हो जाओगे वो एक्सपेरिमेंट कराने आया है वो चार्ली के पास। What did happen, Charlie asked. अब चार्ली उससे पूछता है साइंटिस्ट से कि आखिर हुआ क्या, फिर क्या हुआ। It was fantastic cried Mister Wonka. Mister Wonka बोला कि ये तो बहुत अद्भुत था, बहुत अच्छा था। The moment he swallowed it, जिस समय उसने उसे पिया, he began wrinkling and shrivelling up all over and his hair started dropping off and his teeth started falling out and before I knew it he had suddenly become an old fellow of seventy five.
सो, वो क्या बोलता है, बहुत फैंटास्टिक हुआ, बहुत अच्छी बात हुई। मिस-, मिस्टर वोंका चिल्लाते हैं, ये तो बहुत अच्छी बात हुई। The moment he swallowed it, जिस समय उसने उसको पिया, ही बिगेन रिंकलिंग। रिंकलिंग का मतलब वो रिंकल होने लगा, रिंकल मतलब उसकी स्किन बूढ़ी होने लगी। एंड श्रिवलिंग, और वो, अ, श्रिवल होने लगा। श्रिवल मतलब, अ, एकदम कांपने लगा, जैसे बूढ़े लोग कांपते हैं, घड़ी घड़ी कांपने लगा। His hair started dropping off, बूढ़े लोगों की तरह उसके बाल भी गिरने लगे। And his teeth started falling out, और उसके जो दांत थे वो भी गिरने लगे। And before I knew it, और इससे पहले कि मैं जान पाता, he had suddenly become an old fellow of 75। इससे पहले मैं जान पाता, वो अचानक से एक 75 ईयर का एक ओल्ड फेलो बन गया, एक बहुत ही पुराना आदमी बन गया 75 ईयर्स का। And thus my dear Charlie was Vita Wonk invented, और इसी तरह से मेरे प्यारे चार्ली वीटा वोंक का इन्वेंशन हुआ। सो वीटा वोंक क्या है? वीटा वोंक वो दवाई है जो कि इस साइंटिस्ट ने, जिसका नाम था, इसका नाम आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में ही दिया हुआ है, चैप-, अ, विली वोंका। विली वोंका ने वीटा वोंक दवाई बनाई है। वीटा वोंक दवाई बो-, बूढ़ा करती है लोगों को। तो ये दवाई से, इस दवाई की सिर्फ चार बूंदों से, चार बूंदे पीने से वो 20 साल का आदमी 75 का हो गया। मतलब कितना बड़ा हो गया, 20 साल का आदमी 75 हो गया। काउंट करो, 55 इयर्स का ज़्यादा उम्र हो गई उसकी। और ये चैप्टर किसने लिखा है? ये चैप्टर लिखा है रोल्ड डाहल ने। किसने? रोल्ड डाहल ने लिखा है, R O A L D, Roald Dahl ने। कहाँ से लिखा है? और ये, ये कहाँ, ये रोल्ड डाहल ने एक Charlie and the great glass elevator करके नॉवल लिखी थी, किताब लिखी थी, उस किताब में से ये चैप्टर लिया गया है। Roald Dahl, R O A L D, Roald Dahl ने लिखा है ये chapter invention, The Invention Of Vita Wonk, और ये ली गई है Charlie and the great glass elevator book में से। ठीक है, सो इस तरह से ये जो साइंटिस्ट है जिसका नाम है विली, विली वोंका, पहले वोंका वाइट करके दवाई बनाता है जिससे लोग यंग हो जाते हैं, पर वोंका वाइट इतनी ज़्यादा स्ट्रांग थी कि लोग गायब ही हो जाते थे। तो उसको लगा उसको बैलेंस करने के लिए मुझे दूसरी दवाई बनानी पड़ेगी जिससे लोग बूढ़े हो जाएं, उम्र बढ़ जाए। उसने सोचा सोचा सोचा, फिर उसने, अ, चार्ली से पूछा कि भाई चार्ली सबसे पुरानी चीज़ क्या है?
जो बहुत लंबा जीती है, चलती है, जो रहती है। सो चार्ली ने बोला एक पेड़, फिर उसने पेड़ सोचा कौन सा, तो ये पेड़। फिर उसने सोचा कि मैं सब चीज़ें वैसी पुरानी पुरानी चीज़ें ढूंढूंगा, उन सारी चीज़ों को मैं इकट्ठा करूँगा, और उसने सारी चीज़ें इकट्ठी की। ठीक है, सो इसने ये सारी चीज़ें इकट्ठी की, ये सारी लिस्ट है, ये सारी पुरानी चीज़ें इकट्ठी की। सो ये सब, वो, ये सब चीज़ें उसने ग्रेट ग्लास एलिवेटर से पूरी दुनिया घूमा, ग्रेट ग्लास एलिवेटर पे घूमा, ये सारी चीज़ें इकट्ठी की। इकट्ठी करने के बाद वो पूरी दुनिया घूमने के बाद वो ग-, वापस आया और उसने चार्ली को बताया कि कैसे मैंने पुरानी पुरानी चीज़ें ढूंढी, पुराने जानवर ढूंढे और हर किसी के शरीर से कुछ ना कुछ लिया। फिर वो कहता है ऐसे पॉइजनस पॉइजनस प्राणी भी मिले, ऐसे, अ, पॉइजन वाले प्राणी भी मिले, मैंने उनसे भी लिया। फिर मैंने, अ, वापस आके अपनी जो लेबोरेटरी है वहाँ आके मैंने, अ, बहुत सारी बॉइलिंग की, बबलिंग की, मिक्सिंग की, टेस्टिंग की, सब किया और फाइनली मेरे इन्वेंटिंग रूम में ये सब किया और मैंने एक छोटा सा कप बनाया, एक ऑयली ब्लैक लिक्विड, एक गाढ़ा लिक्विड बनाया और चार ड्रॉप्स दिए मैंने ऊम्पा लूम्पा को, जो कि बीस साल का है, वो तैयार हुआ ये काम करने के लिए। चार्ली ने पूछा फिर क्या हुआ, तो वो मिस्टर वोंग का एकदम चिल्ला उठता है खुशी से कि बहुत फंटास्टिक हुआ, कि बहुत अच्छी चीज़ हुई। The moment he swallowed it, जैसे ही उसने उसको निगला या श्वेलो किया, he began wrinkling and shrivelling up all over and his hair started dropping off and his teeth started falling out. And बोले जैसे ही उसने लिया उसके, uh, रिंकल होने लगा, बूढ़ा होने लगा, श्रिवल होने लगा, उसके बाल गिरने लगे, टीथ गिरने लगे और वो अचानक से एक बूढ़ा आदमी बन गया सेवेंटी फाइव का। और and thus my dear Charlie was Vita Wonk invented, और इसी तरह से वीटा वोंग का इन्वेंशन हुआ। किसने लिखा है ये? रोल्ड डाहल ने लिखा है। कहाँ से? From Charlie and the great glass elevator. ठीक है, so, uh, this was all about this chapter. Uh, read the entire chapter properly, अच्छे से सारा चैप्टर रीड करें। The invention of Vita Wonk, page number ninety nine से ये चैप्टर स्टार्ट होता है, ninety nine, hundred, hundred one, hundred two. ठीक है, सो यहाँ तक ये चैप्टर है। Read the entire chapter properly. Uh, जो मीनिंग्स डिफिकल्ट लगे just try to write them out. मैंने ज़्यादातर आपको बताई थी, चैप्टर के अंदर भी थोड़ी मीनिंग्स लिखी हुई हैं, जैसे कि पेज नंबर नाइन्टी नाइन पे सेट टू वर्क, जिसका मतलब है begin to work, recipe, instructions for making something, कुछ बनाने के लिए इंस्ट्रक्शंस, इसके बाद यहाँ पे सबके मीनिंग्स लिखे हुए हैं। फर, फर क्या है? A tree with the needle like leaves and cones, पेड़ जिसके नुकीले पत्ते होते हैं। ओक क्या होता है? A family of large trees with a hard wood, ठीक है, बड़े बड़े पेड़ जिनके, अ, जिनका, अ, हार्ड वुड होता है, मतलब जिनका वो रूट, रूट बहुत स्ट्रांग होता है। The chinar in Kashmir is a kind of oak tree, chinar. फिर सिडार, सिडार क्या है? An evergreen tree with hard red sweet smelling wood, ठीक है, सिडार एक स्वीट स्मेलिंग ट्री है, used for making boxes, pencils, fences etcetera. Pine, an evergreen tree with needle shape leaves and cones, ठीक है, नीडल शेप लीव्स और कोन्स शेप में है। फ्ली है a small insect living on the skin of animals for their blood, ठीक है, सो छोटा सा इंसेक्ट जो कि, अ, जानवरों की चमड़ियों पे रहता है। फिर ट्रैक्ड डाउन है, ट्रैक्ड डाउन क्या है? Found by searching for it, ठीक है, मतलब ढूंढ ढूंढ के, अ, मतलब ढूंढ ढूंढ के उसको पा ही लेना, ठीक है। So this was all about this chapter. Read it properly and just message me, WhatsApp me that madam I have, I read the chapter. Thank you.